पिछले एक महीने की हेडलाइंस देखकर तो यही लगता है कि दुनिया ने हम पर जंग छेड़ दी हो। इतने अटैक्स India पर पाकिस्तान ने भी 70 साल में नहीं किए होंगे जितने अमेरिका और इंग्लैंड के लोगों ने पिछले 30 दिनों में कर दिया हमारे ऊपर।
ये सब क्या हो रहा है?
पहले आई बीबीसी की बारी, गुजरात के गड़े मुर्दे उखाड़ने लगे, अमृतकाल में भूतकाल खोजने लगे प्रधानमंत्री मोदी पर टिप्पणी करने के लिए। बताइए, अटैक ऑन India नंबर 1। फिर रिपब्लिक डे प्रेजेंट, हिंडनबर्ग ने भारत की अर्थ, मेरा मतलब है अडानी की अर्थव्यवस्था को तहस नहस कर दिया, अटैक ऑन India नंबर 2। और जब इससे भी मन नहीं भरा तो एक 92 साल के बुजुर्ग George Soros को चुल लग गई कि भारत में democracy वापस लानी चाहिए और कह दिया कि अडानी के कोलैप्स से मोदी के बुरे दिन अब आने वाले हैं। अटैक ऑन India नंबर 3। और हमने अभी तक by the way international newspapers, international agencies की तो बात ही नहीं की जहां रेटिंग्स में हम लुढ़के जा रहे हैं। इससे पहले कि हम George Soros की पोल खोलें और पता लगाएं कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्यों कह रहे हैं, कौन सी और किसकी democracy लाना चाहते हैं India में, एक छोटा सा इतिहास का पाठ पढ़ना जरूरी होगा, क्योंकि ये अटैक ऑन India कोई नई चीज नहीं है, इसकी अपनी ही हिस्ट्री है। जब जब हमारे देश में एक स्ट्रांग लीडर हुआ है, जब जब हमारे देश और democracy की हालत टाइट हुई है, तब तब ये अटैक ऑन India और तेज हो जाती है। देखिए, इंदिरा गांधी के टाइम पर अटैक ऑन India तो हर दूसरे दिन होता था। हा? उन पर उठाया हर सवाल, हर विपक्ष की आवाज, हर कड़वा सच अटैक ऑन India था। Foreign hand versus Congress hand. सही भी था वैसे लॉजिक, क्योंकि India was Indira, Indira was India. माने अरे माने इंदिरा पर सवाल उठाओगे तो India पर ही सवाल उठा रहे हो। इमरजेंसी लागू करने के बाद भी 1976 में कोलकाता के एक रैली में इंदिरा गांधी ने कहा कि ये विदेशी ताकतें हमसे जलती हैं, हमारे अचीवमेंट्स को नीचा दिखाना चाहती हैं, चाहे वो लॉन्च ऑफ आर्यभट्ट हो, भारत का पहला स्पेस सैटेलाइट, या फिर पोखरन न्यूक्लियर टेस्ट्स हो। इमरजेंसी के उस काले दौर को तब के गोदी मीडिया ने खूब स्वागत किया था, लेकिन इंदिरा गांधी ने कहा कि यह विदेशी प्रेस है, उन्हें तो खरी कोटी सुनाने के लिए बस एक मौका चाहिए था जो उन्हें मिल गया इमरजेंसी की वजह से, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। इमरजेंसी के बाद भी ये अटैक ऑन India ने उनका साथ नहीं छोड़ा। देश में दंगे जो हो रहे थे वो भी विदेशी ताकतें ही करवा रही थी, अकॉर्डिंग टू इंदिरा जी। उनके सुपुत्र राजीव ने भी इस फॉरेन हैंड में एक इनविजिबल हैंड अटैच कर दिया। तो India अंडर अटैक था, लेकिन यह मत पूछना कि कैसे और किसने, क्योंकि हैंड तो इनविजिबल है ना, दिख नहीं रहा है मिस्टर India की तरह, लेकिन अटैक जरूर हो रहा है। यही इनविजिबल हैंड बोफोर्स के लालछन उन पर लगा रहे थे, जिससे वो इतना पीड़ित थे। और सिर्फ कांग्रेस ही नहीं, by the way, left parties ने भी विदेशी ताकतों का सहारा लिया जब और कोई रास्ता उन्हें नहीं दिखता था। 2011 में बंगाल में सत्ता जाते देख ममता बनर्जी को अमेरिकन स्टूज बोल दिया, यूएसए की कठपुतली, मींस बार्बी डॉल।
काका छी छी।
छी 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 छी।
सच्ची में छी छी। अब दीदी भी तो बोले चोल बेना, उल्टा ये पत्ता खेल दिया कि कम्युनिस्ट पार्टी, लेफ्ट पार्टी उन्हें मरवाना चाहती है। माओइस्ट का इस्तेमाल करके असैसिनेशन प्लॉट हो चुका है। माओइस्ट जो कि आईएसआई से मिले थे, जिनको पैसा नॉर्थ कोरिया, वेनेजुएला और हंगरी दे रही थी। Foreign hand plus ISI plus North Korea, left का तो गेम खत्म। ये फॉरेन हैंड विदेशी ताकतों वाला फॉर्मूला इतना अच्छा होता है कि मनमोहन सिंह ने भी इसका इस्तेमाल किया। न्यूक्लियर पावर प्लांट के खिलाफ प्रोटेस्ट, अन्ना हजारे वाला एंटी करप्शन प्रोटेस्ट, ये सब अमेरिका के द्वारा हो रहा था। और वैसे क्या जरूरत थी अमेरिका को इन प्रोटेस्ट का समर्थन करने के लिए? हैं, वो अपनी democracy देखे, हमारे democracy को क्यों देख रहे हैं? लेकिन मोदी सरकार के कार्यकाल में यह अटैक ऑन India चरम सीमा तक पहुंच चुकी है। Foreign hand tool kit gang बन गई है, नाम बदल गया है, फॉर्मूला एकदम वही का वही है। देखो democracy इंडेक्स, प्रेस इंडेक्स है, हर बड़ा इंटरनेशनल पब्लिकेशन, बस इन लोगों को बुराई ही करवाओ 24/7, बस बुराई देखो India के बारे में। और अब तो आग में घासलेट डाल दिया George Soros ने। म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में यह उन्होंने कह दिया कि narendra modi की सरकार अब कमजोर हो जाएगी क्योंकि उनके मित्र अदानी का अब थोड़ा विकेट डाउन चल रहा है।
Modi and business tycoon Adani are close allies. Adani is accused of stock manipulation. Modi is silent on the subject, but he will have to answer questions from foreign investors and in parliament. I may be naive, but I expect a democratic revival in India.
गौरतलब है कि Soros ने खुद ही कहा, I may be naive but I expect this will bring democratic revival in India. अब Soros इतने बुजुर्ग इंसान है, इतने नोट छापे हैं अपने जिंदगी में, इतने नाइव, इतने भोले कैसे निकल गए? कौन से democratic revival की बात कर रहे हो भैया Soros? India में आम इंसान खुश है कि भाई हमारी आर्थिक हालत पाकिस्तान से बेटर है और 2024 में उनका वोट तो अभी लॉक्ड है। Soros को यह भी याद रखना चाहिए कि अगर कोई democratic revival होगा किसी देश में तो वो उनके कहने पर नहीं होगा, उनके ऑर्गेनाइजेशन की वजह से नहीं होगा, एक स्ट्रांग यूनाइटेड ऑपोजिशन के वजह से होगा, जो कि इलेक्शन से एक साल पहले तो नहीं दिख रही है। अडानी के गुब्बारे के फूटने से जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था जो उथल-पुथल होने वाली थी वो नहीं हुई है। As a matter of fact Adani की भी हालत उतनी खराब नहीं है जितनी अपेक्षा हो रही थी। अडानी के 100 बिलियन डॉलर गए, लेकिन वो ऑलरेडी अपनी वापसी प्लान कर रहे हैं कि वापस कैसे गेम में आए। ये सब जानते हुए भी सरकार ने Soros पर ऐसा तीखा वार क्यों किया? ऐसा वार किया, ऐसा वार किया कि लग रहा है Soros तो एलओसी पार कर रहा था देश में आतंक फैलाने के लिए, आरडीएक्स के साथ Soros पकड़ा गया है। सुनिए,
A man who is known and designated so by a nation as an economic war criminal has now pronounced his desire to break the Indian democracy.
उन्होंने एक फंड का ऐलान किया एक बिलियन डॉलर्स का, जो वो हिंदुस्तान में और जहां-जहां हिंदुस्तान के इंटरेस्ट है वहां पर संचारित करेंगे ताकि हिंदुस्तान को ठेस पहुंचे। Particularly to target leaders like Prime Minister Modi. We as a nation state are together with Prime Minister Modi.
इतना करारा जवाब तो Soros ने अपने 90 प्लस सालों में नहीं सुना होगा। कांग्रेस ने भी आनन फानन में Soros से अपना पल्ला झाड़ लिया। कांग्रेस के जयराम रमेश ने यह दावा किया कि India में democratic revival कांग्रेस लाएगी, ना कि कोई ऐसा बाहर अमेरिका में बैठा Soros. लेकिन Soros के बयान को कांग्रेस के साथ तो जोड़ा ही गया, क्योंकि Soros के ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के वाइस प्रेसिडेंट सलिल शेट्टी को राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में देखा गया था। ओहो, तो ये प्लानिंग है, ये साजिश है कांग्रेस के साथ मिलकर सत्ता पलटने का। उधर शिवसेना की प्रियंका चतुर्वेदी ने भी पूछा कि एक Soros पर सरकार पूरा का पूरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। भाई अगर फॉरेन इन्फ्लुएंस पर इतनी ही गहरी चिंता है, इतना अलार्म है, तो उस इजरायली एजेंसी के बारे में भी बोल दो। अरे वो जो पेगासस वाला जिसने देश में खलबली मचा के रखी थी, उसको भूल गए।
तो एक कोई George Soros कहीं जाके कुछ बोल रहे हैं, उसके लिए आप पूरा पत्रकार परिषद ले लो, पर आप ये ना बताओ कि आप इस पे क्या कार्रवाई कर रहे हैं ये इजरायली एजेंसी को लेकर।
इस सवाल का जवाब मिले ना मिले, लेकिन सिडनी में बैठे विदेश मंत्री jaishankar जी ने भी Soros पर तीखा प्रहार किया।
Mr. Soros is a, uh, old, rich, opinionated person sitting in New York who still thinks that his views should determine how the entire world works.
Basically हमारे विदेश मंत्री ये कह रहे हैं कि बुढ़े की मत सुनो। लेकिन क्या Soros की ये जो नैरेटिव शेपिंग है ये इतनी खतरनाक है कि हमारे देश को डैमेज कर सकती है? क्या वो India को चोट सच्ची में पहुंचाना चाहते हैं? आखिर Soros की मंशा क्या है और वो न्यूयॉर्क से बैठे बैठे भारत में सत्ता पलट क्यों करना चाहते हैं? George Soros से बहुत लोग चिढ़ते हैं क्योंकि Soros अंकल भौंकते ही नहीं, काटते भी हैं। उनके ऑर्गेनाइजेशन ओपन सोसाइटी फाउंडेशंस का उद्देश्य यही है कि दुनिया भर में लिबरल democracy फैले, ऐसी democracy जिसमें सबका साथ हो, सबका विकास हो, ऑपरेशन ना हो और सरकार जनता को जवाब दे। इस उद्देश्य से ये ओएसए फाउंडेशन ने 18 बिलियन डॉलर ऑलरेडी खर्च कर दिए हैं, 50,000 ग्रांट्स दिए हैं इन्होंने इंस्टीट्यूशंस को, ऑर्गेनाइजेशंस को 120 देशों में। ये इंस्टीट्यूशंस, ऑर्गेनाइजेशन और लोग वो लोग हैं जो सरकारों से सवाल पूछते हैं, कड़े सवाल पूछते हैं, तीखे सवाल पूछते हैं, एजुकेशन में काम करते हैं, लॉ रिफॉर्म में काम करते हैं। अब जाहिर सी बात है कि बहुत लोगों को लगता है कि एक संगठन इतने देशों में इतना पैसा दे रही है, सवाल पूछ रही है, क्या यह सही है? क्या यह इंटरफेरेंस नहीं है? इसके पीछे एजेंडा क्या है? Soros ने अपने जिंदगी में कमाए 30 बिलियन डॉलर इस संस्था के नाम ऑलरेडी कर दिया है। Soros को क्या democracy की इतनी चिंता है? और अगर है तो क्यों है? क्या इसके पीछे कोई एजेंडा भी तो होगा?
इसको समझने के लिए Soros के बैकग्राउंड में थोड़ा झांकना पड़ेगा। 1930 बुडापेस्ट में उनका जन्म हुआ। 1944 में नाजी जर्मनी ने हंगरी पर कब्जा कर लिया। अब अपनी जान बचाने के लिए Soros के खानदान ने फेक डॉक्यूमेंट्स दिखाए, अपने आप को क्रिश्चियन बोला, अपनी जूइश आइडेंटिटी उन्होंने छुपा छुपा के अपनी जिंदगी काटी। 17 साल की उम्र में वो यूके गए। यूके में फिलोसोफर कार्ल पॉपर और उनकी किताब the open society and its enemies की वजह से उनके दिमाग पर काफी प्रभाव पड़ा। Soros ने नाजी और सोवियत कम्युनिस्ट रिजीम को करीबी से देखा था, उनके घिनौने सच में जिया था। और पॉपर की किताब पढ़ने के बाद Soros को समझ में आया कि नाजीज हो या सोवियट्स हो, दोनों को लगता है कि जो सच है, जो अल्टीमेट ट्रूथ है, वो सिर्फ उनके पास है। और ये अल्टीमेट ट्रूथ वो जनता पर ठोस सकते हैं, उनके मुंह में परोस सकते हैं और जनता ये मान भी लेगी और फिर वही सच सबका सच बन जाता है। फैसिज्म, कम्युनिज्म, नाजिज्म में ऐसा ही होता है। सरकार तय करती है कि सच क्या है और क्या है झूठ। 26 साल की उम्र में Soros अमेरिका शिफ्ट करते हैं, जहां वो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में काम करना शुरू करते हैं और खूब पैसा छापते हैं। उनकी कई करेंसी मूव्स जो हैं, उनके जो करेंसी बेट्स हैं, काफी कंट्रोवर्शियल रह चुकी हैं। उनका सबसे कंट्रोवर्शियल, फेमस, इनफेमस मूव था जब 1992 में उन्होंने ब्रिटिश पाउंड को शॉर्ट किया। मैंने रफली करेंसी के साथ वही काम किया जो हिंडनबर्ग रिसर्च ने अडानी के साथ किया। Soros की रिसर्च ने यह दिखाया कि पाउंड की जो वैल्यू है वो बहुत हाई है, वो आर्टिफिशियली इन्फ्लेटेड है। पाउंड को शॉर्ट करके उन्होंने बैंक ऑफ इंग्लैंड को क्रैश करा दिया। लेकिन इस शॉर्टिंग और क्रैशिंग के चक्कर में उस समय 1992 की बात कर रहा हूं, एक बिलियन डॉलर का प्रॉफिट कमाया था। यह शॉर्टिंग शायद फुल्ली एथिकल तो नहीं है, लेकिन इलीगल भी नहीं था। Soros कोई दूध का धुला हुआ नहीं है। दुनिया कैसे चलती है उसे भी मालूम है, पैसे का पावर क्या है उसे भी मालूम है। और वो अगर चाहते तो आज के डेट में भी बस पैसा छाप ही रहे होते। लेकिन 1980s के आसपास आते आते उन्हें लगा पैसा तो बहुत कमा लिया, अब कुछ तूफानी किया जाए। तो तब से लेकर अब तक वो प्रोग्रेसिव लिबरल पॉलिटिकल कॉजेस के लिए काम कर रहे हैं। देखिए, बिलियनियर्स तो वैसे में भी अपना पैसा देते हैं, कोई मलेरिया के साथ फाइट कर रहा है, कोई एजुकेशन। Soros अलग हैं क्योंकि वो पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन कराना चाहते हैं, जिसके वजह से बहुत सारे लोगों से बहुत नफरत करते हैं। और नफरत Soros ने बहुत पाई है पिछले कुछ दशकों में, लेकिन उनका उद्देश्य नहीं बदला है। Soros की ओपन फाउंडेशन आज खरबों रुपए उन संगठनों को देती है जो democracy को बढ़ावा देती हैं, सरकारों से सवाल पूछती हैं, झूठ फैलाने से रोकने की कोशिश करती हैं, एजुकेशन, ह्यूमन राइट्स, जर्नलिज्म के फील्ड में जो संगठन काम करते हैं। यह काम कुछ को दखलंदाजी जरूर लगता है, हो भी सकता है, कुछ को वेस्ट की चाल लगती है, दूसरे देशों को अपने काबू में करने के लिए और कुछ सरकारें गिराने के लिए। लेकिन Soros को मानने वालों का यही कहना है कि वो अपने आइडल पॉपर की थियोरी पर ही काम कर रहे हैं कि दुनिया भर में ऐसी सोसाइटीज होनी चाहिए जहां किसी एक इंसान के पास सच को कंट्रोल करने की काबिलियत, उतना पावर ना हो, सबके विचारों का आदर हो और वो सब मिलजुल के रहें। पिछले कई दशकों से Soros ने तानाशाहों के खिलाफ काम किया है। पहले कम्युनिज्म के खिलाफ काम किया लेट 1980s में, यूरोप में आज तक का बिगेस्ट हायर एजुकेशन एंडाउमेंट, जिसके वजह से, जिस पैसे से सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटी बनी है, वो इन्हीं के पैसे से आई है। और अपने यूएसए में भी उन्होंने बहुत सारे डेमोक्रेटिक कैंडिडेट्स को सपोर्ट किया है, इंक्लूडिंग हिलरी क्लिंटन। इस वजह से Soros पर <laughs> को बहुत हेट मिला है, बहुत हेट मिला है, क्योंकि है तो वो सेक्युलर लिप्टार्ड ही ना वहां के राइट विंग के लिए, लेकिन पैसे वाले सेक्युलर और लिप्टार्ड। दूसरे देशों में उनके पैसे और उनके ग्रांट्स को शक की निगाहों से देखा जाता है कि वो लोगों को क्या अपने इशारों पे नचाना चाहते हैं कि भैया जिसकी सरकार पसंद है उससे सवाल कम पूछो, जिसकी सरकार पसंद नहीं है उससे सवाल ज्यादा पूछो। देखो भाई, जो भी दुनिया बदलने निकलता है उसकी आलोचना तो जरूर होगी और प्रशंसा भी होगी। एक तरफ यह बात साफ है कि Soros ने world war, Nazism, communism, leftist सब अपनी आंखों से देखा है। अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट से उन्हें नफरत है, इतनी नफरत कि अपनी लगभग सारी संपत्ति उन्होंने इसको हटाने के लिए, इसको फाइट करने के लिए समर्पित कर दी है। दूसरी तरफ यह दलील दी जाती है कि Soros अमेरिका में इनइक्वालिटी देखे हैं, रेशियल इनइक्वालिटी है, फाइनेंशियल इनइक्वालिटी है, फेक न्यूज रोके अमेरिका में, rise of the right wing देखे अमेरिका में। अरे भैया हमें बख्श दो, अरे दुनिया भर में अपनी democracy ठोसने की कोशिश मत करो भैया Soros. लेकिन भारत दूसरी तरफ ग्लोबल पावर बन रहा है। भाई Soros हो या और कोई हो, अगर आपका देश ग्लोबल पावर बन रहा है तो आपकी आलोचना होगी, जैसा यूएसए की भी आलोचना होती है। और मजा तब आता ऑनेस्टली जब इसके जवाब में हमारा कोई इंडस्ट्रियलिस्ट, हमारा कोई बिजनेसमैन अमेरिका में एक एनजीओ खोलता ब्लैक लाइव्स मैटर के लिए, फिर पैसे भी देता। फिर देखने वाली बात होती कि व्हाइट हाउस आग बबूला होता या इसका स्वागत करता। अब देखो, Soros को क्रिमिनल कहना, बुढ़ा कहना एक एस्पायरिंग सुपर पावर को शोभा नहीं देता है। तो एंड में Soros ऐसा क्यों कर रहा है? बानवे साल की उम्र में संन्यास लेने का टाइम आ चुका है, हैं? पैसे क्यों बांट रहा है ऐसे? भारत, तुर्की, रशिया, चाइना, हैं, ऐसे देशों के खिलाफ क्यों बोल रहा है? democracy की आशा ऐसे क्यों रख रहा है? देखो भाई, दो में से एक वजह हो सकती है, या तो वो अपने आखिरी दिनों में भी किसी का मोहताज है, वो भी किसी का पपेट है, जो दुनिया भर पर राज करना चाहता हो, ऐसा कोई देश है जिसके कहने पर वो खरबों रुपए उड़ा रहा है, या फिर बचपन में देखे गए नफरत, us versus them, communism, Nazism, जो आग देखा है वो जानता है, Soros जानता है इस आग का नतीजा क्या होता है और कैसे ये लोगों को भस्म कर देता है, और इसे रोकने की वो कोशिश कर रहा हो।
लेकिन इस थ्योरी में भी दो दिक्कतें हैं। ये सच में नाइव है, ये बचकानी सोच रखते हैं Soros कि चंद बिलियन डॉलर से दुनिया बदल जाएगी, तानाशाहों के चपेट से हम आने से बच जाएँगे। ऐसा होने वाला है नहीं। दूसरी गलतफहमी जो Soros पालते हैं कि अपनी ओपन सोसाइटी से वो लिबरल democracy का कॉन्सेप्ट दूसरे देशों में ले आएँगे। भाई किसने मांगा आपसे? किसने कहा आपको लिबरल democracy चाहिए? हो सकता है 120 देशों में जहाँ आपने पैसे लुटाए हों वहाँ लोगों को लिबरल democracy चाहिए ही नहीं, चाहे उनको शायद एक सुप्रीम लीडर ही चाहिए। तो यह सोचना कि मेरी वाली democracy सबको चाहिए, अमेरिका वाली democracy सबको चाहिए या मेरा कॉन्सेप्ट सबको चाहिए, शायद गलत है। Soros ज्यादा पीआर और इंटरव्यू तो करते नहीं है, वो देते नहीं है, इसीलिए उन्हें समझना और भी ज्यादा मुश्किल है। मैंने ट्वीट करके सवाल नहीं पूछ सकते हो, आस्क Soros। अगर मन है तो Soros को जरूर कोसिए, जरूर गाली दीजिए, लेकिन एक रिक्वेस्ट करूँगा Deshbhakt पर, उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए, उनके बैकग्राउंड को थोड़ा सा और टटोल लीजिए और पता करने की कोशिश कीजिए कि भैया ये सब करके उनको मिल क्या रहा है, प्रॉफिट क्या है, एजेंडा कहां है। हो सकता है तब आपको समझ में आए कि सच क्या है और प्रोपेगेंडा क्या है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अरे जाने से पहले स्पॉन्सर का नाम तो ले लूँ। अब देखिए ये एपिसोड या ये चैनल <clears throat> Soros फंडेड तो नहीं है, हमको तो कभी ऑफर नहीं आया। तो हमने क्या किया कि हमने बोला ठीक है यार, हमारे व्यूअर्स ही हमारे Soros हैं, तो आप ही हमारे लिए Soros हैं और आप हम तक पहुँच सकते हैं, हमें सपोर्ट कर सकते हैं ऑन patreon.com/thedeshbhakt। खासकर कि हमारे अल्टीमेट Deshbhakt जो हैं, जिनकी वजह से हम ये सारा काम कर सकते हैं, हमारे जो अल्टीमेट Deshbhakt है वो हमारे साथ डायरेक्टली एक ग्रुप पे भी जुड़े हैं और हमारे सारे मेंबर्स के लिए एक exclusive Discord channel is also open. तो अगर हो सके तो जरूर सपोर्ट करिएगा Deshbhakt को by logging on to patreon.com/thedeshbhakt।